नमस्कार माहुर्शर माई लिव्ज इंडिया वापका स्वागत है जैसे जैसे वर्ड कप नजजी का आता जा रहा है वैसे वैसे किर्किट के देगज अपनी राय देते जा रहे हैं कि अपकी बार वर्ड कप कौन जीतेगा और कौन है दावेदा इस समय विराट कोली पर भी सबस्क्राइक नज़रे बनी हुई है क्योंकि भारत टीम के कबतान है और सबसे सफल बल्ले बाज हैं अब तक के तो इसी चक्षर में ने काफी बल्ले बाज हैं और गैन बाज हैं इन पर अपने बयान दे बे बाता पने धोनी और रोहिश शर्मा के साथ कप्तानी करने का अनुभव मिलेगा और उसके बाद उनसे सवाल पूछे गए कि रॉयल चिनिन बैंगलॉर की कप्तानी जादा खास नहीं रही है क्या इसकी वज़े से भी कुछ फरक पड़ेगा तो इस पर गांगली ने बोला कि IPL एक अलग प्लैटफॉर्म है और वहीं दूसरी तरफ बात करी जाए तो एक दिफ्ट से जो वंडे मुकाबले होते हैं उसमें कोहली की कप्तानी कुछ अलग देखने को मिलती है इस पर गांगली ने यह भी कहा कि विराट कोहली की IPL कप्तानी रिकॉर्ड की भारत के साथ तुलना मत क भारत के लिए उनका कप्तानी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है उनके साथ जोहिज जैसा उपकप्तान है दोनी टीम में है इसलिए उन्हें अच्छा सहीयोग मिलेगा इसके बाद 46 वर्षे सौरफ गांगली ने कहा हार्डिक पांडिया एहम भूमी का निवाएंगे वह बहत पूर्ण होगा क्योंकि हार्डिक पांडिया इस समय एक अच्छे और राउंडर के तोर पर निखर के आ रहे हैं और आई पेल में भी इनका दंदार परफॉमेंस देखा गया है तो अब देखना होगा कि तीस तारिक से बड़ कप शुरू होने वाला है तो उसके लिए कौन कितना कामियाब रहे का इस के लावा गौंगली ने अपनी सेमिफाइनल के लिए भी अपने टीमें बताई कि चार टीमें वो कौन सी होंगी जो सैमिफाइनल कھیलेंगी। की बार सबसे मजबूत दावेदाद माना जा रहा है तो वो वर्ड कप भी जीत के लाए इसी इतमाम ख़बरों के लिए जुड़े रहे हैं हमारे साथ आई न्यूस इंडिया पर